जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर उदयपुर जिले से मिल रही है। जिले से एक और बड़ी वारदात का मामला सामने आ रहा है, जिसमें एक प्रेमी युगल ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया और उसे भगवान को प्यारा कर दिया। दरअसल इसमें चौंकाने वाली बात यह सामने आ रही है कि जिसने युवक ने इस वारदात को अंजाम देने के बाद युवक खुद ही थाने पर पहुंचा और पूरे घटनाक्रम से अवगत कराया। वहीं पुलिस प्रशासन ने मामला दर्ज किया और जांच में सामने आ रहा है कि दोनों पिछले 10 साल से लिव इन में रह रहे थे। इस बीच युवती पिछले चार दिन से घर से गायब थी और शनिवार देर रात घर पर पहुंची और शराब की बात को लेकर विवाद हो गया और इस बीच युवक ने प्रताड़ित करने के चलते उसे भगवान को प्यारा कर दिया। वहीं पुलिस ने मामला दर्ज कर युवक से गहनता से पूछताछ की जा रही है। दरअसल ये मामला उदयपुर से झाड़ोल थाना के लूरो की गवाड़ी का है, जिसमें झाड़ोल के थानेदार मोतीराम सारा ने बताया कि लूरो की गवाड़ी निवासी मुकेश और युवती पिंटू दोनों लिव इन में रह रहे थे और देर रात दोनों में विवाद हो गया और इसी के चलते पिंटू को बड़ी वारदात को अंजाम दे दिया और उसे भगवान को प्यारा कर दिया। फिलहाल पुलिस ने मेडिकल मुआयना कर परिजनों को सूचना दे दी है और इस बीच युवक से गहनता से पूछताछ की जा रही है। दरअसल वहीं पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक मुकेश मजदूरी करता है और वह रोजाना सुबह घर से निकलता है और शाम को वापस लौटता है। पिंटू को नशे की आदी थी और वह करीबन पिछले चार दिन से घर से गायब थी। वहीं पिंटू का पीहर झाड़ोल थाना क्षेत्र के आवरडा में बताया जा रहा है। पीहर पक्ष को सूचना दे दी है, फिलहाल मामले की जांच जारी है। सो दोस्तों, आप सभी से गुजारिश है, कृपया आप भी ऐसे वारदात को अंजाम नहीं दें। आपको इस प्रकार की खबरें दिखाना विचलित करना नहीं, बल्कि समाज में घटित होने वाली सभी घटनाओं से सचेत करना है, ताकि खुद के साथ होने वाला सभी अपराध से बचा जा सके। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।